स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का drishti PCS के स्टेट एटलस प्रोग्राम में। मैं हूं सलमान और आज हम जिस राज्य के स्टेट एटलस के बारे में पढ़ेंगे वो राज्य है राजस्थान। यानी कि राजस्थान राज्य में बीते हफ्ते जो भी खबरें महत्वपूर्ण हो सकती हैं आप सभी के लिए आगामी परीक्षा के मद्देनज़र उन खबरों के आधार पर मानचित्रों से जोड़ करके इस एपिसोड के माध्यम से हम उन सवालों के ऊपर चर्चा करेंगे जिनसे कि कोई संभावित सवाल आगामी परीक्षा में बनाया जा सकता है या इनसे जुड़े हुए जो भी विभिन्न क्षेत्र हो सकते हैं या कोई सूचना हो सकती है या इनकी पृष्ठभूमि से भी कोई सवाल बनाया जा सकता है। तो एपिसोड की शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से। सवाल पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन दक्षिणी अरावली प्रदेश के अंतर्गत शामिल नहीं है? विकल्प था देलवाड़ा, गुरु शिखर, जयगढ़ या अचलगढ़। तो बहुत से विद्यार्थियों ने इस प्रश्न का सही जवाब दिया है, लेकिन ऐसे विद्यार्थी जो कि अभ्यास प्रश्न में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं तो हमारी रिक्वेस्ट है कि अभ्यास प्रश्न में जरूर पार्टिसिपेट करें, जिससे कि उनका अपना स्वयं का आकलन हो सके और उन्हें यह ज्ञात हो सके कि उन्हें आगामी परीक्षा के लिए अभी कितना और मेहनत करना बाकी है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा, दक्षिणी अरावली के अंतर्गत जयगढ़ शामिल नहीं है, क्योंकि जयगढ़ की अगर हम बात करते हैं तो ये राजस्थान राज्य के जयपुर जिले में स्थित है। अगर इसको मानचित्र पर देखें, यानी कि यहाँ पर जो भी प्रश्न में विकल्प दिए गए हैं उनको दर्शाया गया है मानचित्रों के माध्यम से, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, ये अरावली पर्वतमाला दर्शाई गई है हरे कलर से, और यहाँ पर स्पष्ट रूप से आप देख सकते हैं कि जो इसका मध्य वाला क्षेत्र है, यानी कि इसकी अगर हम बात करते हैं तो ये काफ़ी सकरा हो जाता है, जबकि दक्षिणी अरावली और उत्तरी अरावली की हम बात करते हैं तो इस बीच वाले स्थान यानी मध्य अरावली की तुलना में उत्तरी अरावली और दक्षिणी अरावली का जो विस्तार है वो राज्य में काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी चौड़ा है। यहाँ पर पूछा गया था कि दक्षिणी अरावली में शामिल नहीं है, तो दक्षिणी अरावली की अगर हम बात करें तो ये वाला पोर्शन जो होगा दक्षिणी अरावली को होगा और ये उत्तरी अरावली के अंतर्गत शामिल होगा। यहाँ से हम देख सकते हैं दक्षिणी अरावली में अचलगढ़, दिलवाड़ा, शेर, गुरु शिखर आदि शामिल हैं। वहीं अगर हम रघुनाथगढ़ की बात करते हैं तो ये नॉर्थ अरावली यानी कि उत्तरी अरावली के अंतर्गत शामिल है। जयगढ़ भी यहीं जयपुर में स्थित है, जो कि नॉर्थ अरावली यानी कि उत्तरी अरावली के अंतर्गत शामिल होगा। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा सी वाला हो जाएगा, यानी कि जयगढ़। तो ये बात रही मोटे मोटे तौर पर पिछले अभ्यास प्रश्न की। आइए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की और देखते हैं कि वो पहली खबर कौन सी है और जिसके तर्ज पर सवाल बनाया गया है।
महाराजा सूरजमल के दो बलिदान दिवस पर मुख्यमंत्री ने भरतपुर में उनकी प्रतिमा के समक्ष श्रद्धा सुमन अर्पित किया। अभी हाल ही में भरतपुर के महाराजा सूरजमल का दो बलिदान दिवस था, जिसके अवसर पर मुख्यमंत्री ने उनको श्रद्धा सुमन और साथ ही साथ श्रद्धांजलि भी अर्पित की है। तो संबंधित सवाल बनाया गया है, लोहागढ़ किला स्थित है, विकल्प है जयपुर, धौलपुर, चित्तौड़गढ़ या भरतपुर। लोहागढ़ किला जो है अपने आप में एक अजेय किला माना जाता है, क्योंकि अगर बात करें राजस्थान राज्य में तो ये एक ऐसा किला है जिसको भी कि किसी शासक ने, किसी मुगल शासक ने इस पर विजय प्राप्त नहीं कर पाया था। इसी वजह से इसे अजय भी कहा जाता है या अजयगढ़ किला भी कहा जाता है। अगर इसकी स्थिति की हम बात करते हैं तो ये भरतपुर में स्थित है। इसका निर्माण 1733 में जाट वंश के राजा, जिन्हें कि जाटों का प्लेटो या जाटों का अफलातून भी कहा जाता है, महाराजा सूरजमल ने बनवाया था। इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी वाला हो जाएगा, यानी कि भरतपुर हो जाएगा। अगर भरतपुर की स्थिति को मानचित्र पर देखा जाए, लेकिन उससे पहले भरतपुर किले की बात करते हैं, यानी कि लोहागढ़ किला जिसका जिक्र सवाल में किया गया है, तो कुछ इस तरह से ये दिखता है। ये लोहागढ़ किले की तस्वीर है जो कि भरतपुर में स्थित है। भरतपुर की स्थिति को अगर मानचित्र पर हम देखें, कुछ यहाँ पर स्थित है। की सीमा जो है उत्तर प्रदेश के साथ भी साझा होती है। यहाँ पर स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि ये उत्तर प्रदेश है, यानी कि इसकी सीमा जो है उत्तर प्रदेश के साथ साझा होती है। साथ ही साथ इसकी सीमा हरियाणा राज्य के साथ भी साझा होती है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी वाला हो जाएगा, यानी कि लोहागढ़ जो किला है ये भरतपुर में स्थित है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न से पहले एक बार खबर को देखते हैं जिसकी तर्ज पर सवाल को फ्रेम किया गया है। जयपुर में इंडोक्राइन सोसाइटी ऑफ इंडिया के वार्षिक सम्मेलन का उद्घाटन। अभी हाल ही में राज्य के राज्यपाल कलराज मिश्र ने इंडोक्राइन सोसाइटी ऑफ इंडिया के वार्षिक सम्मेलन का उद्घाटन किया है और इस उद्घाटन के माध्यम से उन्होंने लोगों के लिए आह्वान किया है कि लोग जो है वो प्राकृतिक दिनचर्या को फॉलो करें, जिससे कि उनके अंदर जो भी अंतःस्रावी हार्मोनल डिसबैलेंस हो जाता है, असंतुलन की अवस्था विकसित हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत सारी व्याधियां, बहुत सारी बीमारियां लोगों को पकड़ लेती है, जकड़ लेती है, तो उससे बचा जा सके। तो इससे संबंधित सवाल बनाया गया है। राजस्थान के रेखा मानचित्र पर कोपेन जलवायु प्रदेश के जिलों को ए, बी, सी एवं डी के द्वारा दर्शाया गया है। निम्नलिखित में से कौन Bshw जलवायु प्रदेश के अंतर्गत शामिल है? विकल्प है झालावाड़, जयपुर, भरतपुर या श्री गंगानगर। तो इनको ए बी सी डी के माध्यम से दर्शाया गया है, ए बी सी और डी। और पूछ रहा है कि बी एस एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश के अंतर्गत कौन सा जिला शामिल है। तो अगर बात करते हैं कोपेन द्वारा वर्गीकृत प्रदेश की, तो कुछ इस तरह से उन्होंने इसको वर्गीकृत किया है। मुख्य रूप से चार भागों में वर्गीकृत किया है। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश, बी एस एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश, सी डब्ल्यू जी जलवायु प्रदेश और ए डब्ल्यू जलवायु प्रदेश। तो प्रश्न में पूछा गया है बी एस एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश। तो बी एस एच अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम लोग स्पष्ट रूप से देख सकते हैं, तो ये वाला जो एरिया दिखाई दे रहा है ये पूरा जो है बी एस एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश के अंतर्गत शामिल है। जो बी वाला यहाँ पर दर्शाया गया है ये इसके अंतर्गत शामिल होगा। वहीं अगर झालावाड़ की हम बात करते हैं जो कि ए के माध्यम से यहाँ पर दर्शाया गया है, इसके अंतर्गत शामिल नहीं होगा। बी की अगर हम बात करते हैं ये इसके अंतर्गत शामिल होगा। वहीं अगर सी की हम बात करते हैं यानी भरतपुर की, तो भरतपुर की स्थिति अगर हम देखें तो यहाँ पर है जो सी से दर्शाई गई है, तो इसके अंतर्गत भरतपुर शामिल नहीं होगा। वहीं डी की अगर हम बात करते हैं, डी जो है श्री गंगानगर दिखाया गया है, तो श्री गंगानगर यहाँ पर होगा, तो ये भी इसके अंतर्गत शामिल नहीं होगा। इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा बी वाला हो जाएगा, यानी कि जयपुर जो है कोपेन द्वारा वर्गीकृत बी एस एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश के अंतर्गत शामिल होने वाला एक जिला है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। खबर है पाली में होगा राष्ट्रीय स्काउट गाइड जम्बूरी का आयोजन। राष्ट्रीय स्काउट गाइड जम्बूरी का जो आयोजन है राजस्थान राज्य में सड़सठ साल बाद किया जा रहा है और इसके लिए जोर शोर से तैयारी की जा रही है। साथ ही साथ राज्य के मुख्यमंत्री ने एक आह्वान भी किया है कि इस तरह के जो आयोजन है उससे कि आपसी सौहार्द बढ़ता है, लिहाजा इसमें किसी भी तरह की कोई कमी नहीं बरती जाएगी और इसका आयोजन राज्य में पाली में किया जाएगा। तो संबंधित सवाल बनाया गया है, निम्बोकानाथ मंदिर स्थित है, विकल्प है बूंदी, टोंक, पाली या सिरोही। तो निम्बोकानाथ मंदिर की अगर हम बात करते हैं तो ये पाली जिले में स्थित है और एक पौराणिक कथा है जिसके अनुसार ये माना जाता है कि निर्वासन के दौरान पांडवों की माँ जो कुंती थी उन्होंने अपना समय यहीं पर व्यतीत किया था और ये जो मंदिर है ये भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर को अगर देखें तो ये मंदिर यहाँ पर दिखाया जा रहा है जो कि पाली जिले में स्थित है। अगर पाली की हम बात करते हैं, पाली की स्थिति राज्य के मानचित्र पर कुछ यहाँ पर है।
प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा सी वाला हो जाएगा। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं और अगले सवाल को देखते हैं। सवाल से पहले एक बार खबर को देख लेते हैं। बूंदी के चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य क्षेत्र में रोज हो रहा अवैध खनन। बूंदी में ही चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य केंद्र स्थित है और अगर यहाँ पर देखें तो यहीं से चंबल नदी भी प्रवाहित हो रही है। तो चंबल नदी में प्रतिदिन वहां पर अवैध खनन हो रहा है, यानी कि वहां पर जो बालू निकाली जाती है वो अवैध रूप से रोज वहां पर निकाली जा रही है और अवैध रूप से इसकी खरीद फरोख्त खूब जोर शोर से राज्य में चल रही है। तो संबंधित सवाल बनाया गया है, दिए गए कथनों पर विचार करें। बूंदी पर्वत श्रेणी हड़ौती के पठार पर अर्धचंद्राकार रूप में विस्तृत है। सतूर इस श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है। पूछा गया है उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो अगर बात करते हैं बूंदी पर्वत श्रेणी की, तो यहाँ पर हड़ौती के पठार को अगर हम देखते हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पर स्पष्ट रूप से इस मानचित्र में देख सकते हैं कि हड़ौती के पठार ये वाला जो ये क्षेत्र है, यहाँ पर आप लोग स्पष्ट रूप से देख सकते हैं, इसको दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक तो है विंध्यन कगार और जो दूसरा है इसे दक्कन के पठार या दक्कन का लावा पठार के अंतर्गत भी शामिल किया जाता है। तो इसको अध्ययन की सुविधा के मद्देनजर इसको दो भागों में वर्गीकृत करके पढ़ा जाता है। तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से अगर हम देखें तो हड़ौती का पठार दिखाई दे रहा है और इसी पठार के अंतर्गत बूंदी और मुकुंदरा की जो पहाड़ियां हैं वो अर्धचंद्राकार के रूप में स्थित हैं। अगर मानचित्र पर थोड़ा सा हम देखें तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से हम देख सकते हैं ये हरे रंग से बूंदी की पहाड़ियां दिखाई दे रही हैं और वहीं अगर बात करें मुकुंदरा की पहाड़ियां भी यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो ये जो पूरा का पूरा इलाका है हड़ौती के पठार के अंतर्गत शामिल है। तो बूंदी की जो पहाड़ियों की बात प्रश्न में की जा रही है, यानी कि जिस कथन में की जा रही अर्धचंद्राकार के रूप में विस्तृत है, तो ये कथन बिल्कुल सही है। और यहाँ अगर बात करें सतूर श्रेणी की, तो ये बूंदी की पहाड़ी जो है या बूंदी पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है। तो इस तरह से ये कथन भी बिल्कुल सही हो जाता है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा सी वाला हो जाएगा, यानी कि एक और दो दोनों कथन सही है। अगले प्रश्न पर चर्चा कर लेते हैं। खबर को देखते हैं। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जैसलमेर में हेलीकॉप्टर जॉयराइड की शुरुआत। राजस्थान राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से साथ ही साथ राजस्थान के जो नागरिक हैं उनको रोजगार की उपलब्धता मौजूद हो सके, इसकी वजह से जैसलमेर में हेलीकॉप्टर जॉयराइड की सुविधा की शुरुआत की गई है। तो संबंधित सवाल बनाया गया है, निम्नलिखित में से वह कौन सा स्थान है जहां रेतीली शुष्क मैदान में आधार चट्टानें सतह पर अनावरित हैं?
विकल्प है शेखावटी प्रदेश, गोदवार प्रदेश, बनास बेसिन या बालुका स्तूप मुक्त प्रदेश। अगर इस प्रश्न की बात करते हैं तो यहाँ पर जो डी वाला विकल्प है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर राज्य के मानचित्र पर हम देखते हैं, यहाँ पर राजस्थान राज्य का जो ये पश्चिमी इलाका है, पश्चिमी क्षेत्र है, ये मुख्य रूप से मरुस्थली प्रदेश माना जाता है। ये रेतीला शुष्क प्रदेश माना जाता है। यहीं पर थार मरुस्थल स्थित है और इसी के अंतर्गत जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये वाला क्षेत्र दर्शाया जा रहा है, बालुका स्तूप मुक्त प्रदेश, और इसी क्षेत्र के अंतर्गत यानी ये जो वाला पूरा यहाँ पर पोर्शन दिखाया जा रहा है, इस क्षेत्र में जीवाश्म पार्क भी स्थित है। इसके अलावा जो लाठी सीरीज क्षेत्र है वो इसी के अंतर्गत शामिल है, जो कि अवसादी चट्टानों से निर्मित है। और इस पूरे क्षेत्र में जो कि जैसलमेर के पोखरण के पास माना जाता है, इसमें कुछ पोर्शन जो है बाड़मेर जिले का और कुछ पोर्शन जो है जोधपुर जिले का भी शामिल है, लेकिन मुख्य रूप से अगर बात करें तो मुख्यतः जैसलमेर का ही क्षेत्र इसके अंतर्गत शामिल है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी वाला हो जाएगा, यानी कि बालुका स्तूप मुक्त प्रदेश जो है रेतीली शुष्क मैदान में आधार चट्टाने जो है यहाँ पर अनावृत हैं, यानी कि यहाँ पर जो चट्टाने हैं वो दिखाई जा देती हैं। यहाँ पर बालुका स्तूप यानी सैंड ड्यून्स जो है वो मुक्त प्रदेश माना जाता है, यानी कि इस प्र, इस स्थान के अंतर्गत यहाँ पर सैंड ड्यून्स आपको देखने को नहीं मिलते हैं। और ये स्थान कौन सी जगह पर है? जैसलमेर में जो पोखरण है, पोखरण के आसपास का क्षेत्र, जिसमें कि कुछ अंश बाड़मेर और कुछ अंश जो है जोधपुर का भी शामिल है। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। अगली खबर है, झुंझुनू स्थित खेमी शक्ति मंदिर परिसर में बनेगा विश्व का पहला संस्कार केंद्र। यह जो केंद्र बनाया जा रहा है यहाँ पर छात्रों के साथ साथ उनके अभिभावक भी यानी कि माता पिता भी साथ में प्रवेश लेकर के पढ़ाई करेंगे। यहाँ पर मुख्य रूप से प्रबंधन के साथ साथ संस्कारों को लेकर के, यानी कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी छात्र या कोई भी जो युवा है उसको किस तरह से अपने बड़ों से और अपने आसपास के लोगों से किस तरह से व्यवहार करना चाहिए, किस तरह से उसको शिष्टाचार करना चाहिए, इन तमाम बातों को यहाँ पर सिखाया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर योग भी सिखाया जाएगा। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि यह विश्व का पहला संस्कार केंद्र यहाँ पर बनाया जाएगा। अब इस तरह का कोई भी केंद्र अभी तक विश्व में कहीं पर भी बनाया नहीं गया है। तो संबंधित सवाल बनाया गया है, उत्तर से दक्षिण की ओर पर्वतों या पहाड़ियों का सही क्रम है। विकल्प है भोजगढ़, रघुनाथगढ़, तारागढ़, टॉडगढ़।
रघुनाथगढ़, भोजगढ़, तारागढ़ या टॉडगढ़। के बाद है टॉडगढ़, भोजगढ़, रघुनाथगढ़, तारागढ़, ये सबसे अंत में दिया हुआ है तारागढ़, टॉडगढ़, भोजगढ़, रघुनाथगढ़। तो क्या उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम होगा इन पर्वतों और पहाड़ियों का? तो इसको मानचित्र पर एक बार देख लेते हैं, फिर हमारा जो सही उत्तर होगा उसको हम देख लेंगे। भोजगढ़ को विकल्प में दर्शाया गया है, तो भोजगढ़ की स्थिति को अगर हम देखें तो भोजगढ़ कुछ यहाँ पर स्थित है, जो कि झुंझुनू जिले में स्थित है। भोजगढ़ के बाद रघुनाथगढ़ को भी दर्शाया गया है, विकल्प में दिया गया है रघुनाथगढ़ को। रघुनाथगढ़ जो है यहाँ पर स्थित है, जो कि सीकर जिले में है। इसके बाद तारागढ़ की बात की जा रही, तारागढ़ जो है अजमेर में स्थित है, कुछ यहाँ पर है। और उसके बाद टॉडगढ़ को भी विकल्प में रखा गया है, तो टॉडगढ़ भी जो है अजमेर में ही स्थित है। तो इस तरह से अगर हम देखते हैं उत्तर से दक्षिण की ओर क्या सही क्रम होगा, तो भोजगढ़ जो है नंबर वन पर हो जाएगा, रघुनाथगढ़ जो है नंबर दो पर हो जाएगा, नंबर तीन पर तारागढ़ और नंबर चार पर जो हो जाएगा ये टॉडगढ़। तो सबसे पहले भोजगढ़ से शुरुआत करते हैं। तो भोजगढ़ से यहाँ पर एक ही विकल्प दिखाई दे रहा है, यानी कि ए वाला भोजगढ़, उसके बाद रघुनाथगढ़, उसके बाद तारागढ़ और टॉडगढ़। यानी कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ये ए वाला हो जाएगा, भोजगढ़, रघुनाथगढ़, तारागढ़ और टॉडगढ़। ये उत्तर से लेकर दक्षिण की दिशा की ओर सही क्रम होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न से पहले एक बार खबर पर नजर डाल लेते हैं, जिसकी तर्ज पर सवाल को फ्रेम किया गया है। खबर है राजस्थान स्टेट ताइक्वांडो चैंपियनशिप का आयोजन जयपुर में। जयपुर में राजस्थान स्टेट ताइक्वांडो चैंपियनशिप प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है, जिससे संबंधित सवाल पूछा गया है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। एक तरफ झील और तालाब दिए हुए हैं, दूसरी तरफ उनकी स्थिति दी हुई है, यानी कि जो झील और तालाब है वो राजस्थान राज्य के किन स्थानों में, किन जिले में स्थित हैं। तो झील और तालाब की अगर बात करते हैं तो जैत सागर, मानसरोवर, छापरवाड़ा, आनंद सागर। वहीं स्थानों की अगर हम बात करें तो बूंदी, सवाई माधोपुर, जयपुर और बांसवाड़ा दिया हुआ है। तो जैत सागर की अगर स्थिति को हम बात करते हैं तो ये बूंदी जिले में स्थित है। वहीं मानसरोवर की अगर हम बात करें तो ये सवाई माधोपुर में स्थित है। जहाँ तक छापरपाड़ा की बात है तो ये राजस्थान राज्य के जयपुर में स्थित है। वहीं आनंद सागर की बात करें तो ये बांसवाड़ा जिले में स्थित है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ये सी वाला विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ए का पहला, बी का दूसरा, सी का तीसरा और डी का चौथा। यानी कि अगर सुमेलन की बात करें तो ये चारों जो है बिल्कुल सही सुमेलित है और जो कूट में जो सही उत्तर होगा ये सी वाला हो जाएगा। आइए इन सारे स्थानों की स्थिति को मानचित्र पर एक बार देखते हैं। बूंदी की अगर स्थिति को देखें तो बूंदी कुछ यहाँ पर स्थित है और इसके उत्तर में ही सवाई माधोपुर स्थित है।
जयपुर की अगर बात करें तो जयपुर की स्थिति कुछ ये रही। वहीं बांसवाड़ा की अगर हम बात करते हैं, ये राजस्थान राज्य का दक्षिणी जिला है, यहाँ पर इसको हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। तो ये वो चार स्थान रहे जहाँ पर प्रश्न में जिन तालाबों और जिन झीलों का जिक्र किया गया है उनकी स्थिति इन्हीं चारों स्थानों पर है। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक सूचना है और सूचना ये है कि दृष्टि संस्थान की ओर से राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा जो आगामी प्रीलिम्स की परीक्षा आयोजित की जाएगी तो उसके लिए दृष्टि संस्थान की ओर से कक्षाएं शुरू कर दी गई हैं और इन कक्षाओं में प्रवेश लेकर के आप दृष्टि लर्निंग ऐप के माध्यम से ऑनलाइन मोड में अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। इससे संबंधित कोई भी जानकारी आप लोग प्राप्त करना चाहते हैं तो इस दिए गए नंबर पर संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ इस कोर्स में प्रवेश ले सकते हैं। इसके अलावा एक अन्य सूचना ये भी है कि नववर्ष के उपलक्ष्य में आप सभी विद्यार्थियों के लिए दृष्टि संस्थान की ओर से जो भी पेन ड्राइव कोर्सेज हैं प्लस जो भी टेस्ट सीरीज है, इन पर 50% छूट आप सभी विद्यार्थियों को दी जा रही है, तो इसका भरपूर लाभ उठाएं। और जो भी छात्र या छात्राएं इच्छुक हैं पेन ड्राइव कोर्स को लेने के लिए, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के लिए, तो इस संपर्क नंबर पर संपर्क करके इसमें प्रवेश ले सकते हैं, इन कोर्सों को आप लोग ले सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर बात कर लेते हैं। प्रश्न से पहले खबर को देखते हैं। छाछठवीं राज्य स्तरीय एथलेटिक्स प्रतियोगिता का जालौर में होगा आयोजन। छाछठवीं राज्य स्तरीय एथलेटिक्स जो प्रतियोगिता आयोजित होने वाली है राजस्थान राज्य में, वो जालौर में आयोजित की जाएगी। इनमें मुख्य रूप से छात्राएं पार्टिसिपेट करेंगी और इसमें 11 और 17 वर्ष के आयु वर्ग की छात्राओं के लिए प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। तो संबंधित सवाल बनाया गया, सर्वोच्च ऊंचाई वाला पर्वत है डेरा पर्वत, इसराना भाकर, रोजा भाकर और झरोला पहाड़। अगर इसमें हम बात करें कि इनकी सबसे ज़्यादा किसकी ऊंचाई होगी, तो इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें तो आठ सौ उनहत्तर मीटर इसकी ऊंचाई है। वहीं इसराना भाकर की हम बात करते हैं तो आठ सौ उनतालीस मीटर है। राजा भोकर की अगर बात करें तो 730 मीटर इसकी ऊंचाई है। वहीं झरोला पहाड़ की अगर हम बात करें 530 के आसपास, 530 मीटर के आसपास शायद इसकी ऊंचाई है। तो यहाँ से स्पष्ट हो जाता है कि जो ए वाला है वो सबसे ऊंचा होगा, यानी कि सर्वोच्च ऊंचाई वाला जो पर्वत होगा वो डोरा पर्वत होगा। अगर इसकी हम बात करते हैं ये स्थित कहाँ पर है, तो ये जालौर जिले में जसवंतपुरा की जो पहाड़ियाँ हैं वहीं पर इसकी स्थिति देखी जा सकती है। अगर मानचित्र पर हम देखें तो जालौर की बात करें तो जालौर कुछ यहाँ पर है और यहीं पर जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी, जहाँ पर डोरा पर्वत स्थित है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा, यानी कि डोरा पर्वत जो है दिए हुए विकल्पों में सर्वोच्च ऊंचाई वाला पर्वत होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न जो है आप सभी विद्यार्थियों के लिए हर एपिसोड की तरह एक अभ्यास प्रश्न है। तो इस अभ्यास प्रश्न को देखने से पहले खबर को देख लेते हैं। सिरोही में चार साल बाद रोटरी मेले का आयोजन। ये खबर जो है सिरोही जिले से है। सिरोही जिले में चार साल बाद रोटरी मेले का आयोजन किया जा रहा है। तो संबंधित सवाल बनाया गया है, दिए गए कथनों पर विचार करें। NH-14 यानी कि राष्ट्रीय राजमार्ग चौदह ब्यावर, पाली एवं सिरोही से गुजरता है। दूसरा कथन है, यह अब परिवर्तित होकर एक सौ बासठ एवं बासठ हो गया है, यानी कि राष्ट्रीय राजमार्ग चौदह जो है उसका नाम अब बदलकर राष्ट्रीय राजमार्ग एक सौ बासठ और राष्ट्रीय राजमार्ग बासठ हो गया है। पूछा गया है उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर? आप सभी विद्यार्थी अपने उत्तर को कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आज इन प्रश्नों के माध्यम से जिन स्थानों, जिन पर्वतों के बारे में आप सभी तक सूचनाएं पहुंचाई गई, वो आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित होगी। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नई खबरों के साथ, कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।